लोकसभा चुनाव से ठीक पहले अजीत पवार को कोई बड़ी जिम्मेदारी नहीं मिलने के कई मायने भी निकाले जा रहे हैं। इस फैसले के बाद यह भी माना जा रहा है कि शरद पवार की बेटी सुप्रिया सुले ही उनकी उत्तराधिकारी होंगी। और यही वजह रही कि जब मंच से शरद पवार कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे थे, उस दौरान उनके भतीजे अजीत पवार मुंह लटकाए वहां बैठे हुए थे। उनके हाव भाव से साफ नजर आ रहा था कि वो सुप्रिया सुले और प्रफुल्ल पटेल को पार्टी का कार्यकारी अध्यक्ष बनाए जाने और उन्हें किसी भी तरह की जिम्मेदारी नहीं मिलने से खुश नहीं थे। अजीत पवार के साथ इस दौरान वहां मंच पर एन सी पी के कई बड़े नेता बैठे हुए थे, लेकिन अजीत पवार ना तो किसी की तरफ देख रहे थे और ना ही वो किसी से बात कर रहे थे। जो वीडियो सामने आया उसमें साफ दिखा कि वो इस फैसले से नाखुश थे। अजीत पवार के हाथ में उस दौरान पानी की एक खाली बोतल थी, जिसे हिलाते हुए वो किसी गंभीर सोच में डूबे नजर आए। ना तो उनका ध्यान किसी की बात पर था और ना ही वो सामने बैठे कार्यकर्ताओं की तरफ देख रहे थे। एन सी पी ने सुप्रिया सुले और प्रफुल्ल पटेल के अलावा पार्टी के वरिष्ठ नेता सुनील तटकरे को भी बड़ी जिम्मेदारी दी। सुनील तटकरे को राष्ट्रीय महासचिव के अलावा odisha और पश्चिम बंगाल का प्रभारी नियुक्त किया गया। इसके साथ ही वो किसान मोर्चा और अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ के भी प्रभारी होंगे। इनके अलावा पार्टी नेता मोहम्मद फैजल को तमिलनाडु, तेलंगाना, केरल की जिम्मेदारी सौंपी गई है, जबकि नंदा शास्त्री को दिल्ली का प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया है। वहीं इस फैसले पर सुप्रिया सुले ने खुशी जताई। सुप्रिया सुले ने ट्वीट करते हुए लिखा, एन सी पी की वर्षगांठ के अवसर पर मुझे और प्रफुल्ल भाई पटेल को कार्यकारी अध्यक्ष चुना गया। मैं इसके लिए पार्टी संगठन की हृदय से आभारी हूं। पार्टी द्वारा मुझ पर जताए गए भरोसे को सही साबित करने के लिए मैं कृत संकल्प हूं। इस जिम्मेदारी के लिए एक बार फिर से आदरणीय पवार साहब, पदाधिकारियों, वरिष्ठ नेताओं और कार्यकर्ताओं का धन्यवाद। सुप्रिया सुले ने इस दौरान उम्मीद जताई कि जैसे पहले एन सी पी नेताओं, पदाधिकारियों, कार्यकर्ताओं और शुभचिंतकों का समर्थन मिला, वो आगे भी जारी रहेगा। एन सी पी में अजीत पवार को दरकिनार किए जाने के मसले पर सियासत भी तेज हो गई है। बी जे पी ने शरद पवार पर परिवारवाद की राजनीति करने का आरोप लगा दिया और दावा किया कि जब चुनने की बारी आई तो शरद पवार ने भतीजे को किनारे करके अपनी बेटी को ही चुना। बी जे पी नेता राम कदम ने आरोप लगाया कि एन सी पी में कार्यकर्ता सिर्फ दरी बिछाने के लिए हैं, जबकि पार्टी में प्रमुख की कमान उत्तराधिकारी को ही मिलती है।
जब चुनने की बारी आई तो पिता ने अपने पुत्री को चुना और अजीत दादा के साथ पुनः एक बार अन्याय कर दिया। यह हम नहीं कह रहे, यह राष्ट्रवादी कार्यकर्ताओं की भावना यहां पर खुल करके सामने आ रही है।
इसके साथ ही बी जे पी ने यह भी साफ कर दिया कि इससे महाराष्ट्र की राजनीति में कोई असर पड़ने वाला नहीं है।
मुझे लगता है कि ये एन सी पी का अंदरूनी आ, मसला है। उनके पार्टी में वो किसको क्या दायित्व दे, उनका अंतर्गत प्रश्न है। इस पे हमारे काम पर और बाकी लोगों पर कुछ असर पड़ने का कोई कारण नहीं।
बी जे पी ने आरोप लगाया कि कांग्रेस, एन सी पी और उद्धव ठाकरे के दल सभी जगहों पर परिवारवाद ही हावी है, जहां पिता के बाद उनके बच्चों को ही जिम्मेदारी मिलती है। बृजभूषण सिंह की गिरफ्तारी के लिए पहलवान फिर से धरना देंगे।
पहलवान बजरंग पूनिया ने ऐलान किया है कि हम पंद्रह जून तक इंतजार करेंगे। अगर सरकार ने हमारी मांगों को नहीं माना तो जंतर मंतर पर फिर धरना देंगे।
वो पंद्रह तक हम वेट कर रहे हैं। अगर वो चीज़ सभी हमारे जो जितने भी संगठन है सभी संतुष्ट नहीं हो पाए तो पंद्रह के बाद सोलह या सत्रह को दोबारा खोल दी जाएगी।
सोनीपत में महापंचायत में पहुंची पहलवान साक्षी मलिक ने सरकार को अल्टीमेटम दिया है। साक्षी मलिक ने कहा, हम एशियन गेम्स तभी खेलेंगे जब ये विवाद सुलझ जाएगा।
एशियन एशियन गेम्स जब खेलेंगे जब ये सारा मुद्दा सॉल्व होगा।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज बिहार दौरे पर रहे। रक्षा मंत्री ने उम्मीद जताई कि दो हज़ार सत्ताईस तक भारत दुनिया की टॉप थ्री अर्थव्यवस्थाओं में गिना जाएगा। केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने राहुल गांधी पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा, राहुल जब विदेश जाते हैं तभी उनको अल्पसंख्यक याद आते हैं। ओडिशा के बालासोर में दो जून को हुए ट्रेन हादसे के बाद बहानगा के जिस स्कूल में दो सौ अट्ठासी शवों को रखा गया था, वहां अब छात्र पढ़ने जाने को तैयार नहीं है। स्कूल में भूत होने की अफवाह उड़ गई है और हादसे का असर बच्चों के दिमाग में इतना हुआ कि वो इसे भूतिया बताने लगे। कोई कह रहा है स्कूल से आवाजें आती सुनी तो कोई कटे सिर वाले भूतों को देखने का दावा कर रहा है। बच्चों और अभिभावकों के दिल और दिमाग में इतना डर बैठ गया है कि वो कोई खतरा मोल नहीं लेना चाहते।
स्टूडेंट्स खुद ही मना कर रहे हैं, नहीं आएंगे, वो डेड बॉडी था, वो कोई स्पिरिट स्पिरिट रहे है।
भले ही दीवारों और फर्श पर लगे खून के निशान मिटा दिए गए हैं, लेकिन लोगों के दिमाग और दिल में दो जून को हुए भीषण रेल हादसे के निशान आज भी जिंदा हैं। हादसे के बाद बच्चे तो बच्चे, स्कूल के शिक्षक भी डरे सहमे हैं। कई लोग तो स्कूल में पूजा पाठ और तांत्रिक क्रियाएं कराने की मांग कर रहे हैं, तो इलाके के कई लोगों ने स्कूल को गिरा देना ही ठीक समझा है। क्योंकि बच्चे बुरी तरह से डर गए हैं, इसलिए प्रशासन ने भी स्कूल को गिराना ही ठीक समझा। पैंसठ साल पुराने बहानगा हाई स्कूल की बिल्डिंग को गिराने का काम शुरू हो गया है। शुक्रवार को विद्यालय प्रबंध समिति और लोक निर्माण विभाग के अधिकारियों की मौजूदगी में बिल्डिंग को गिराया गया।
Prayer hall cum dining hall और वहाँ पे फाइव रूम्स है, ये सब टूट जाएगा और नया बिल्डिंग फोर और फाइव मंथ से कंप्लीट हो जाएगा। और जो पिला जो बच्चा लोग है उसका डर था जे वहाँ जाने का, वो सब डर वो भूल जाएगा।
स्कूल के कई कमरों को गिराकर उन्हें फिर से नए तरीके से बनाया जाना है। स्कूल खुलने से पहले स्कूल का शुद्धिकरण भी कराया जाएगा। लेकिन बच्चे और टीचर सिर्फ इतने से संतुष्ट नहीं हैं। उनका तो यह भी कहना है कि स्कूल के साथ साथ आसपास वाले इलाकों में भी पूजा पाठ कराया जाए।
एक तो बड़ा सा पूजा पाठ करना चाहिए इस एरिया में। आ, सारे एडमिनिस्ट्रेशन सबको हम रिक्वेस्ट करते हैं, हमें कुछ हेल्प कीजिए।
बालासोर में दो जून को हुए ट्रेन हादसे के बाद राहत बचाव टीम ने पैंसठ साल पुराने इसी स्कूल भवन के दो कमरों और दालान को अस्थायी मुर्दा घर में बदल दिया था। यहां कफन में लिपटे शवों को लाया गया था, जिसके बाद से बच्चों ने यहां आना छोड़ दिया है। उन्हें डर है कि यहां भूत है। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स केस में लगाए गए सैंतीस आरोप सार्वजनिक कर दिए गए हैं। इनमें राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े दस्तावेजों को जानबूझकर अपने पास रखने के इकतीस चार्ज हैं। इसके अलावा उन पर झूठे बयान देने, डॉक्यूमेंट्स होने की बात छिपाने, न्याय में बाधा डालने जैसे आरोप लगाए गए हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप के खिलाफ उनचास पेज का आरोप पत्र तैयार किया गया है, जिनमें बताया गया है कि ट्रंप ने सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स अपने बाथरूम, बॉल रूम, शावर की जगह पर छिपाए थे। इसके अलावा ट्रंप पर राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े डॉक्यूमेंट अपने ऑफिस, स्टोर रूम और बेडरूम में छिपाने के आरोप भी लगे हैं। ट्रंप पर यह आरोप भी लगे हैं कि उन्होंने एफ बी आई की जांच में बाधा डालने के लिए अपने वकीलों को फाइलें छिपाने या नष्ट करने का आदेश दिया था। यू एस जस्टिस डिपार्टमेंट ने ट्रंप के घर से बरामद डॉक्यूमेंट्स की कई तस्वीरें जारी की हैं। अमेरिका के इतिहास में यह पहला मौका है जब किसी पूर्व राष्ट्रपति पर फेडरल चार्ज लगाए गए हैं। हालांकि इन आरोपों के बावजूद राष्ट्रपति चुनाव के लिए उनकी दावेदारी पर कोई कानूनी खतरा नहीं होगा। अगर उन्हें सजा भी हो जाए तब भी कानूनी तौर पर वो राष्ट्रपति का चुनाव लड़ पाएंगे। दिल्ली के करावल नगर से लव जिहाद का मामला सामने आने से हड़कंप मच गया है। आरोपी युवक शाहरुख ने गोलू बनकर पहले हिंदू लड़की को अपने प्रेम जाल में फंसाया और फिर उसके साथ शारीरिक संबंध बनाए। लेकिन जब लड़की को उसकी असलियत का पता चला तो उसने शाहरुख से दूरी बना ली। लेकिन शाहरुख कहां मानने वाला था, वो तो लड़की का पीछा छोड़ने को राजी ही नहीं था। और जब लड़की ने उससे दोस्ती खत्म कर दी तो आरोपी शाहरुख उसके कुछ आपत्तिजनक फोटो और वीडियो वायरल करने की धमकी देकर उसे ब्लैकमेल करने लगा।
उसके बारे में जब मैं उससे डेढ़ साल तक मिलने नहीं गई, उसके बाद मुझे पता चला जब उसने गुस्से में बताया कि तू मेरे से मिलने नहीं आएगी तो मेरा नाम शाहरुख में वर्मा है, शाहरुख खान है, मैं कुछ भी कर सकता हूँ।
पीड़िता की शिकायत पर पुलिस ने आरोपी शाहरुख को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने आरोपी को जेल भेज दिया है।
है और हमने इसमें रेलेवेंट सेक्शंस में एफ I R दर्ज कर दी है, मुलजिम को अरेस्ट कर लिया है।
क्योंकि आरोपी शाहरुख के पास लड़की के कई ऐसे आपत्तिजनक फोटो और वीडियो थे जिन्हें वो वायरल करने की धमकी देकर लड़की को ब्लैकमेल करता था, इसलिए पुलिस ने आरोपी का मोबाइल भी जब्त कर लिया है। उत्तराखंड में पिछले कुछ महीनों में लव जिहाद जैसे मामलों की बाढ़ सी आ गई है। अगर पिछले दो महीनों की ही बात करें तो उत्तराखंड में एक दर्जन से ज्यादा लव जिहाद के मामले सामने आ चुके हैं और इन सभी मामलों में मुस्लिम लड़कों ने पहचान छिपाकर हिंदू लड़कियों को अपना शिकार बनाया है। अगर पिछले पांच महीनों के डेटा को देखें तो उत्तराखंड में लव जिहाद के बढ़ते मामले चिंता बढ़ाने वाले हैं। उत्तराखंड में पिछले पांच महीने में ही लव जिहाद के छियालीस मामले सामने आ चुके हैं, जबकि पिछले बारह महीनों में लव जिहाद के अठहत्तर केस सामने आए थे। सूत्रों के हवाले से जो इनपुट मिले हैं उसके मुताबिक उत्तराखंड में हिंदुओं के खिलाफ एक बड़ी साजिश रची जा रही है। सरकारी जमीन पर अवैध तरीके से मजार बनाकर देवभूमि पर कब्जा किए जाने की साजिश है। वहीं हिंदू लड़कियों को भी लगातार नाम बदलकर शिकार बनाया जा रहा है। लव जिहाद के ये मामले चिंता इसलिए भी बढ़ाने वाले हैं क्योंकि लव जिहाद के जितने भी केसेस सामने आए हैं उनमें से ज्यादातर नाबालिग लड़कियों को बहला फुसलाकर उन्हें शिकार बनाया गया है।
बंद करो, बंद करो, बंद करो।
उत्तराखंड में लव जिहाद के बढ़ते मामलों से पूरे प्रदेश में गुस्से का माहौल बना हुआ है। हालात ऐसे बन रहे हैं कि समुदाय विशेष के लोगों के खिलाफ लोगों में नाराजगी बढ़ती जा रही है।
और लव जिहाद की घटनाओं से गुस्साए लोग अब समुदाय विशेष के लोगों को उत्तराखंड से बाहर निकालने की मांग करने लगे हैं और दूसरे समुदाय के व्यापारी भी अब निशाने पर आ गए हैं।
गंगोत्री धाम में यहाँ पर अनेक प्रकार के पता नहीं कहाँ कहाँ से ऐसे तत्व आ रहे हैं जिनका कोई I D नहीं है, कोई I D की जांच नहीं हो रही है, सरकार द्वारा कोई कदम नहीं उठाया जा रहा है। धाम की बदनामी जो है रात दिन हो रही है। यहाँ पर नकली सामान बेचा जा रहा है।
उत्तराखंड के देहरादून, चमोली और उत्तरकाशी में तनाव सबसे ज्यादा है। उत्तरकाशी के पुरोला में नाबालिग हिंदू लड़की को भगाकर ले जाने का मामला जब से सामने आया है, लोग भड़के हुए हैं। उत्तरकाशी में आए दिन प्रदर्शन हो रहे हैं, बाजार बंद कराए जा रहे हैं।
और हम सरकार से गुजारिश करते हैं कि जल्दी से जल्दी इसमें कार्रवाई करें। हम अनिश्चित काल के लिए है मार्केट बंद कर रहे हैं जब तक जो है इसमें ठोस कार्रवाई नहीं की गई।
हिंदूवादी संगठनों ने सरकार को सख्त चेतावनी दी है कि जब तक सरकार कोई ठोस एक्शन नहीं लेगी, वो प्रदर्शन खत्म करने वाले नहीं हैं।
Zee News.